Hey guys, welcome back. So ये LAP का हमारा सेकंड वीडियो है, तो इसके अंदर हम FOIR और DSCR के अंदर डिफरेंस जानेंगे। पहले तो मैं आपको बता दूं DSCR के बारे में मैंने पूरा वीडियो बनाया हुआ है, तो वीडियो के एंड में उसका लिंक आपकी स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो जाएगा। FOIR के ऊपर मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया है अभी, तो आपको उसको समझना भी नहीं है कि अभी FOIR टेक्निकली क्या है क्या नहीं, कैसे कैलकुलेट होती है कैसे नहीं, उस चीज़ के अंदर अभी नहीं जाना। प्रीवियस वीडियो में हमने LAP और वर्किंग कैपिटल का डिफरेंस समझा था, इस वीडियो में हम सिर्फ इन दोनों का डिफरेंस समझेंगे कि क्या फर्क होता है दोनों में। देखिए, FOIR जो है वो है fixed obligation income ratio, fixed obligation to income ratio. आप LAP product कर रहे हो या हाउसिंग लोन कर रहे हो, business loans कर रहे हो, आपको ये रेशो कैलकुलेट करनी पड़ती है। तो ये रेशो सिंपली अपने को ये बताती है कि आपकी इनकम का, आपकी इनकम का कितना हिस्सा ऑब्लिगेशंस में, लोन की ऑब्लिगेशंस में निकलेगा। यानी कि ऑब्लिगेशंस में क्या मतलब, इंटरेस्ट प्लस प्रिंसिपल रिपेमेंट। आपकी अगर ये इतनी इनकम है तो उस इनकम का कितना हिस्सा, कितना हिस्सा ऑब्लिगेशंस में खर्च हो जाएगा और आपके पास कितना हिस्सा बचेगा। That is fixed obligation to income ratio. अगर ये आपका 65% आ रहा है तो ये परसेंटेज टर्म्स में डिनोट होता है। जैसे कि DSCR तो आपकी टाइम्स में डिनोट होती है ना कि 1.1 टाइम्स, 1.2 टाइम्स, 1.3 टाइम्स, तो ये परसेंटेज टर्म में डिनोट होता है। तो अगर ये 65% आपकी FOIR आ रही है तो दैट मीन्स आपकी जो ऑब्लिगेशंस हैं आपकी कमाई का 65% हिस्सा खा रही हैं। टोटल कमाई का 65% हिस्सा आपका इंटरेस्ट प्लस प्रिंसिपल की ऑब्लिगेशंस में निकल जाता है। बाकी आपके पास बाकी खर्चों के लिए या जो आपके अदर चीजें हैं मैनेज करने के लिए 35% पोर्शन आपका बच रहा है, राइट। तो fixed obligation income ratio हमें इतनी बात बताती है। तो चलिए अभी इसकी इन डेप्थ में नहीं जाएंगे कि इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, क्या तरीके हैं क्या नहीं। अभी सिंपल जस्ट समझते हैं अपनी नॉलेज बेस के लिए। FOIR और DSCR के बीच में डिफरेंस। अभी देखिए, पहले DSCR से शुरू करता हूं, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी समझाया हुआ है। DSCR में आपकी जो इनकम्स हैं वो न्यूमरेटर साइड पे होती है और ऑब्लिगेशंस आपकी डिनोमिनेटर साइड्स में होती है। इनकम्स मींस जो आपके कैश अक्रूअल्स वगैरह होते हैं, जो कैलकुलेट कैसे करते हैं वो मैंने आपको सिखाया है। FOIR में भी मोर और लेस उसी तरीके से कैलकुलेट होते हैं, कुछ डिफरेंसेस हैं, कुछ बैंक टू बैंक डिफरेंसेस होते हैं, product to product डिफरेंसेस होते हैं, बट आइडिया सेम है कि आप कितना कैश जनरेट कर रहे हैं अपने बिजनेस से, आपके इंडिविजुअल लेवल पे, किसी भी लेवल पे लगा लीजिए, कितना कैश जनरेट कर रहे हैं। तो DSCR में जो कैश जनरेशन है आपकी, वो आपकी नेट कैश जनरेशन न्यूमरेटर पे होती है और ऑब्लिगेशंस जो आपकी देनदारियां हैं वो आपकी डिनोमिनेटर में होती हैं।
राइट। और जबकि आपकी जो, अ, FOIR है इसके अंदर ये चीज उल्टा है, उसके अंदर आपकी ऑब्लिगेशंस न्यूमरेटर में होंगी और आपकी जो अक्रूअल्स या आपकी इनकम है वो आपकी डिनोमिनेटर में होगी। सारे गेम सिर्फ इन्हीं दोनों चीजों की कैलकुलेशंस का है। जो FOIR है, जो LAP product है, वो ऑब्लिगेशंस कैसे कैलकुलेट करनी है इसका गेम से ज्यादा इनकम कैसे सेट करनी है इसका गेम ज्यादा है। जो अगर आपको ये चीज करनी सेट आ गई, ये चीज समझनी आ गई, ये चीज बनानी आ गई, ऑब्लिगेशंस बनानी तो कंपैरेटिवली आसान है, राइट। तो ये एक डिफरेंस है दोनों के बीच में। दूसरा डिफरेंस, बड़ा इंपॉर्टेंट डिफरेंस आपके लिए समझना। देखिए, आप जब DSCR कैलकुलेट करते हैं तो आप वर्किंग कैपिटल product में कैलकुलेट करते हैं जी, वर्किंग कैपिटल product में। अब मान लीजिए आपके पास 2022 के फाइनेंशियल्स हैं, 2022 की बैलेंस शीट्स हैं, 2022 के फाइनेंशियल्स हैं, तो आपने 2022 के फाइनेंशियल्स पे DSCR बना लिया कि 1.1 का आ गया DSCR, DSCR, ठीक है जी। अब आपको उसको 2 करोड़ रुपए का टर्म लोन देना है, तो ऑब्वियसली वो दो, 2 करोड़ का जो टर्म लोन है उसका इंपैक्ट फाइनेंशियल ईयर 2023 में आएगा, इस साल में आएगा। और आपको क्लाइंट ने बताया कि इस साल मेरी जो सेल्स थी वो 10 करोड़ थी, और आपने करंट ईयर का ट्रेंड देखा कि 10 करोड़ की सेल्स तो वो दिसंबर तक अचीव कर चुका था ऑलरेडी, और इस साल ये 20 करोड़ की सेल्स कम से कम अचीव कर लेगा, फॉर एग्जांपल, जस्ट एक एग्जांपल है। तो अकॉर्डिंगली इसका प्रॉफिट भी बढ़ जाएगा। अकॉर्डिंगली ये जो प्रोजेक्टेड टर्म लोन है इसकी ईएमआई को एडजस्ट करने के लिए आपके पास बैंडविड्थ बढ़ जाएगी, क्योंकि आपने जो फ्यूचर की प्रोजेक्शन है उसको कंसीडर कर लिया, आपने प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ा ली, प्रॉफिटेबिलिटी अपने तरीके से एडजस्ट कर ली, तो आपने DSCR उसी तरीके से कैलकुलेट कर ली। तो पास्ट के साथ आपने फ्यूचर में होने वाली उसकी जो, अ, प्लस पॉइंट्स हैं उसको भी टेकअप कर लिया DSCR कैलकुलेशन में। जबकि FOIR में आपके पास ये ऑप्शन नहीं होता। FOIR में आपके पास फाइनेंशियल ईयर 2022 तक का डाटा आएगा, 23 का प्रोजेक्शन आपको नहीं करना है। फाइनेंशियल ईयर 22 में जो आपका प्रॉफिट है, जो आपकी इनकम जनरेशन आपने कैलकुलेट की है, जो भी हम सीखेंगे आने वाली videos में, जो भी इनकम जनरेशन आपने कैलकुलेट की है वहां से, बस उसके साथ आपको आपकी एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशन प्लस जो आपने नया लोन देना है उसकी ऑब्लिगेशन, न्यू ऑब्लिगेशन, इनको देखना है कि इसके अगेंस्ट ये कितना सफिशिएंट है। फ्यूचर में उसकी टर्नओवर 23 में चाहे डबल हो जाए, चार टाइम चार गुना हो जाए, 5 गुना हो जाए, ये चीज आपका इंपैक्ट आप FOIR में नहीं लेते, जबकि DSCR में ये चीज लेने का आपके पास बैंडविड्थ रहता है। पर इसका एक डिसएडवांटेज भी है कि फ्यूचर में होने वाली एडवर्स कॉन्टीजेंसी, अगर फ्यूचर में सेल आधी रह जाए तो वो भी आपको पता नहीं चलेगा फिर। तो उसी वजह से तो मैंने लास्ट वीडियो में आपको समझाया था कि LAP product और वर्किंग कैपिटल में क्या डिफरेंस है, LAP में हमारी थॉट प्रोसेस क्या होती है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो प्लीज जरूर देख लें वीडियो। सेकंड डिफरेंस क्या है, जो FOIR है ये हम अगर बिजनेस को लोन चाहिए तो तब भी देखते हैं। अगर आप जैसे आपका और मेरे जैसा सैलरीड एम्प्लॉय बंदा है, सैलरीड एम्प्लॉय बंदा है, तो हमने अगर बैंक से लोन लेना है, मान लीजिए हाउसिंग लोन लेना है या LAP लेना है, तो तब भी ये FOIR हम मदद करेगा बैंक की, तो तब भी FOIR कैलकुलेट होगा। जबकि DSCR जो है वो business loans के लिए, बिजनेस फंडिंग्स के लिए यूज होता है, ठीक है। इंडिविजुअल लेवल्स के लोन्स के लिए DSCR हम यूज नहीं करते हैं। ऑल्दो आपने अगर टेक्निकली इस चीज को समझा हो तो देखिए दोनों में कोई खास फर्क नहीं है, है तो दोनों एक ही चीज, इनकम ऑब्लिगेशंस की बात है सारी, बस उसमें दोनों को कैलकुलेट करने का ढंग थोड़ा सा डिफरेंट है और वो जो डिफरेंसेस हैं वही मैं आपके सामने हाईलाइट कर रहा हूं कि क्या डिफरेंसेस है दोनों के अंदर, ठीक है। ये डिफरेंस कोई ऐसे हाईलाइट करने वाला डिफरेंस नहीं था, बट जस्ट मैंने आपको यूज बता दिया इनका। ये डिफरेंस आपके लिए काम का चीज है। क्या डिफरेंस है FOIR में? FOIR में आप क्लाइंट की अदर इनकम्स को भी ऐड कर सकते हैं। अदर इनकम्स कैसे? जैसे मैं सैलरीड इंप्लॉय हूं, मैं सैलरीड इंप्लॉय हूं तो मेरे को सैलरी आ रही है, तो बैंक ने मेरी सैलरी इनकम को काउंट कर लिया। फॉर एग्जांपल मेरे पास दस एकड़ जमीन पड़ी थी, दस एकड़ जमीन पड़ी थी, तो उससे मेरे को एग्रीकल्चर इनकम हो रही है हर साल हेल्दी, अच्छी खासी एग्रीकल्चर इनकम हो रही है, या मेरे को ब्याज की इंटरेस्ट की इनकम हेल्दी हो रही है अच्छी खासी, या मेरे को रेंटल इनकम अच्छी खासी आ रही है इंडिविजुअल आईटीआर्स में, तो बैंक इन चीजों का इंपैक्ट भी, इन चीजों को भी मेरी इनकम में ऐड कर सकता है, सब्जेक्ट टू इट्स पॉलिसी, कि उसकी पॉलिसी उसको अलाउड करती है या नहीं करती। या फिर ये हो गया एक अदर इनकम्स की मेरी ही अदर इनकम्स को या मेरे पार्टनर्स के अदर इनकम्स को ऐड कर लिया, या फिर अदर एंटिटी जैसे एबीसी एंड कंपनी अगर लोन लेने के लिए आई तो मान लीजिए ए एंड कंपनी उसकी कोई सिस्टर कंसर्न है, बी एंड कंपनी भी कोई सिस्टर कंसर्न है, सी एंड कंपनी भी कोई सिस्टर कंसर्न है, तो FOIR कैलकुलेशन में इन तीनों की कमाई को और तीनों की ऑब्लिगेशंस को भी ऐड कर लिया और एक कंबाइंड एबीसी एंड कंपनी की एलिजिबिलिटी निकाल दी। तो ये चीज भी FOIR में पॉसिबल है। जबकि DSCR में ये चीज बिल्कुल मना नहीं है, बट बहुत रिस्ट्रिक्टेड है। आप क्लाइंट की इंटरेस्ट इनकम, एग्रीकल्चर इनकम को DSCR में काउंट नहीं करते, ऑल्दो उसको कोई पक्के रिसोर्स से, कोई बड़े कॉर्पोरेट से रेंटल इनकम्स आ, आ रही हैं, तो आप ये सब मैनुअल वर्किंग में दिखा सकते हैं कि सर DSCR उसकी पॉइंट नाइन बैठ रही है, बट उसको एक अदर रेंटल इनकम्स भी हैं, उसके तहत उसकी और ऑब्लिगेशंस नॉक ऑफ हो सकती हैं, तो DSCR इसकी एक्चुअल में इंप्रूव्ड है, राइट। तो DSCR में ये चीज आप थोड़ा सा बता सकते हैं, बट आप इतना ओपनली यूज नहीं कर सकते जितना आप FOIR कैलकुलेशंस में यूज करते हैं। FOIR कैलकुलेशंस में तो आपके पास एक बहुत बड़ा फील्ड, वास्ट फील्ड ओपन हो जाता है कि आप कहां से भी उस क्लाइंट का जो भी इनकम इकट्ठा कर सकते हैं कर सकते हैं और सारी ऑब्लिगेशंस को उसमें से टोटल मार के निकाल सकते हैं। जबकि DSCR में आप उन फाइनेंशियल्स तक, उस बैलेंस शीट तक अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर लेते हैं। थोड़ा ओपन एंडेड रहता है पर उतना नहीं रहता जितना FOIR में आप ओपन एंडेड हो, राइट। आप आई होप आपने मेरा जिस्ट समझा होगा बताने का।
FOIR में फ्यूचर कॉन्टीजेंसीज कंसीडर की जाती हैं, DSCR में नहीं की जाती। अब आप पूछेंगे कि सर ये तो कॉन्ट्राडिक्टरी है, आपने पीछे बताया था कि फ्यूचर की प्रोजेक्शंस, अ, हम लेके चलते हैं, अ, DSCR में और FOIR में हम फ्यूचर की प्रोजेक्शंस को लेके नहीं चलते। देखिए ये थोड़ी सी उस बात का अलग मीनिंग मैंने आपको दिया है। क्या है ये अलग मीनिंग? देखिए फ्यूचर की कॉन्टीजेंसी कंसीडर की जाती है कैसे? अगर मान लीजिए आपकी FOIR से कैलकुलेशन होती, कैलकुलेट होती है, आपकी ऑब्लिगेशंस न्यूमरेटर्स में आती हैं, आपकी इनकम्स जो कैश अक्रूवल्स हैं वो डिनोमिनेटर में आते हैं। अब आपकी ऑब्लिगेशन है बीस रुपए की, आपकी मान लीजिए ये इनकम है तीस रुपए की, तो ये आपकी जो FOIR बनेगी ये बन जाएगी आपकी, वन सेकंड मैं कैलकुलेट कर लूँ, मैथमेटिक्स थोड़ा वीक है मेरा, तो sixty six point six seven percent ये आपकी बन जाएगी, राइट, FOIR। तो जो बैंक्स नॉर्मली FOIRs अलाउ करते हैं ना, बैंक पता कितना FOIR, ये तो आपकी sixty six point sixty six, sixty seven percent बन गई। जो बैंक भी अलाउ करते हैं ना वो पचास साठ परसेंट की रेंज में FOIR अलाउ करते हैं। वो कहते हैं कि ती-, अगर आप, अगर आप, मैं प्रैक्टिकली भी आपको बताऊं तो आपकी जो खुद भी अगर आप सैलरीड एम्प्लॉय हैं तो अगर आप तीस रुपए कमा रहे हैं तो आपका जो ऑब्लिगेशंस है लोन का प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट का, वो यूजुअली मतलब आपका दस से पंद्रह रुपए के भीतर बीच बीच में रहना चाहिए। तो वो पचास साठ परसेंट की FOIR अलाउ करते हैं। अगर बहुत अच्छा कस्टमर है तो सिक्सटी फाइव तक चले गए या सेवेंटी तक खींच के चले गए, बहुत अच्छा कस्टमर है तो किसी को करना है तो डिविएशन, या माइट भी थोड़ा सा एक रुपया और ऊपर हो गया या पांच परसेंट और ऊपर हो गया कुछ बैंकों में। तो नॉर्मली इस लेवल तक रिस्ट्रिक्ट रहते हैं बैंक्स, चालीस पचास साठ परसेंट के अंदर अंदर। तो इतना चालीस परसेंट का गैप क्यों छोड़ते हैं? अगर मान लीजिए साठ परसेंट में मैं रिस्ट्रिक्टेड हूं या पचास परसेंट पे रिस्ट्रिक्टेड हूं तो यहां पे पंद्रह, तो मैं मतलब इतना तक इतना तक क्लाइंट को अलाउ करूंगा। और रिमेंबर ये पंद्रह रुपए में जो मैंने प्रपोज्ड लोन, जो मैंने लोन नया देना है, प्रपोज्ड लोन है, वो भी इंक्लूडेड है पंद्रह रुपए में, उसकी ईएमआई और प्रिंसिपल, उसका प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट भी इंक्लूडेड है पंद्रह रुपए में। तो मैं इतना रिस्ट्रिक्टेड क्यों हूं? मैं सिर्फ पचास परसेंट अपनी कमाई का सिर्फ पचास परसेंट आपकी ऑब्लिगेशंस तक लेने को तैयार हूं, क्योंकि मैं आपकी कॉन्टीजेंसी को भी कंसीडर कर रहा हूं कि फ्यूचर में आपकी इनकम्स कम हो गई, कुछ हो गया तो मैं क्या करूंगा। क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में भी आपको समझाया था कि ये लॉन्ग टर्म लोन होता है, दस दस साल का, पंद्रह पंद्रह साल का, बीस बीस साल का, तो फ्यूचर की कॉन्टीजेंसी को यहां पे कंसीडर किया गया। प्लस आपके जो अदर एक्सपेंसेस हैं, कोई आपके घरेलू खर्चे हैं, कोई घरेलू खर्चे जैसे सैलरीड इंप्लॉई है, अगर सैलरीड इंप्लॉई तीस रुपए की सैलरी ले रहा है और तीस रुपए के ऊपर तीस रुपए की इनकम लेके ऑब्लिगेशन लेके आ जाए तो आप दे देंगे उसको लोन? आप बोलेंगे कि भाई अपने घर का बिजली का बिल कैसे भरोगे, अपने घर का खर्चा कैसे चलाओगे? तो सेम वे, तो वो चीज भी यहां पे कंसीडर की जाती है। फ्यूचर कॉन्टीजेंसी के साथ आपके अदर एक्सपेंसेस के इंपैक्ट को भी कंसीडर किया जाता है।
यानी कि आपकी जो लोन है, जो आपने लोन लेना है, वो लोन का इंपैक्ट तो लिया ही जाता है, प्लस आपके जो अदर एक्सपेंसेस हैं या आपकी जो फ्यूचर की कॉन्टीजेंसीज हैं उनका इंपैक्ट भी यहाँ पे कंसीडर कर लिया जाता है FOIR में, राइट। जबकि DSCR आप देखोगे तो DSCR 1 की भी अलाउड होती है। व-, हम बोलते हैं कि DSCR 1 की आ जाए तो ठीक है। 1 की DSCR का क्या मतलब है कि आपकी जो, अ, अब DSCR में हमारे इनकम्स अक्रूवल्स ऊपर होते हैं और ऑब्लिगेशंस नीचे होती हैं। तो DSCR में हम बोलते हैं कि अगर 1 की इनकम है, 1 की ऑब्लिगेशन है, तो मतलब ये 1 की आएगी तो तब भी ओके है, बोलते हैं ना, क्योंकि DSCR में खाली हम उस लोन की, जो उस लोन की एलिजिबिलिटी को कैलकुलेट कर रहे होते हैं, लोन की एलिजिबिलिटी को एक पर्टिकुलर जो टर्म लोन दिया है उसकी ईएमआई को सर्व करने की कैपेसिटी को हम कैलकुलेट कर रहे होते हैं। और हर साल हमें कैलकुलेट करने का मौका मिलता है क्योंकि हर साल हम रिन्यू करते हैं, हर साल हम प्रोजेक्शंस बनाते, बनाते हैं और हर साल रिव्यू करते हैं, तो हर साल इस चीज को करने का मौका मिलता है DSCR में। इसीलिए तो DSCR जैसा जो चीज है वो हम स-, अ, स-, बिजनेस एंटिटी के लिए ही रिस्ट्रिक्ट करते हैं, इंडिविजुअल्स के लिए DSCR यूज नहीं करते क्योंकि इंडिविजुअल्स को हम हर साल रिव्यू नहीं करते, राइट। तो DSCR में इस तरह का सिर्फ वन टू वन भी ओके माना जाता है, जबकि FOIR में ऐसा नहीं होता। तो ये एक आपके लिए एक बहुत क्रिटिकल डिफरेंस है अंडरस्टैंड करने का। तो आइडिया क्या है दोनों का, इनकम और ऑब्लिगेशंस को बिठाने का आइडिया है। एक DSCR एक बिल्कुल सेपरेट एस्पेक्ट है, FOIR एक बिल्कुल सेपरेट एस्पेक्ट है। दोनों का थीम एक ही है कि कैलकुलेट क्या करना चाहते हैं दोनों, फॉर्मूला चाहे इनवर्स रिलेटेड रिलेशन में हो पर थीम दोनों का सेम ही है, राइट। तो आपने पिछली वीडियो में जो LAP और वर्किंग कैपिटल का डिफरेंस समझा होगा उसमें से ही आपको समझ के आइडिया लग गया होगा हम इस इन डिफरेंस इन दोनों के डिफरेंसेस का भी क्या बेस है। और डी वाई DSCR हम वर्किंग कैपिटल में यूज करते हैं जबकि LAP product में हम DSCR यूज नहीं करते, और FOIR FOIR हम LAP product में यूज करते हैं, वर्किंग कैपिटल product में यूज नहीं करते। आई होप आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। तो मैं LAP वीडियो में नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको जल्दी मिलूंगा। Thank you very much guys.